Hello guys, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं कंप्यूटर के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और इस वीडियो को आपने एज ए टेस्ट लेना है। आज आपका टेस्ट है और 25 क्वेश्चन जो है आपको मैं पुटअप करूंगा और आपने जो है इसका स्कोर क्या आता है आपका वो आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना है। अगर तो आपका स्कोर जो है 21 से लेके 25 तक है तब आप बिल्कुल सही डायरेक्शन में चल रहे हैं, क्योंकि ये बेसिक क्वेश्चन रहेंगे, फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स के क्वेश्चन रहेंगे। अगर आपका ट्वेंटी से बिलो आता है तो कहीं ना कहीं आपको कुछ और जो है एफर्ट लगाने की ज़रूरत है। अगर 15 से भी कम आ रहे हैं तब आप जो है बिल्कुल गलत डायरेक्शन में हैं, आप या तो गलत कंटेंट को पढ़ रहे हैं या फिर जो है आप बिल्कुल भी पढ़ ही नहीं रहे। ठीक है, तो इसको आपने ज़रूर ध्यान में रखना है। काइंडली अपना पूरी शिद्दत के साथ, ईमानदारी के साथ जो है अपना कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर ज़रूर लिखना है। ठीक है, वीडियो को हमेशा की तरह स्टार्ट करेंगे मोटिवेशन के साथ। मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू ज़रा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू ज़रा कोशिश तो कर। देखिए, कुछ चीज़ें जो होती हैं, हम हमारी कैपेबिलिटी है, एक इंसान जो है उसकी कैपेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है दोस्तों। हम अपने कैपेबिलिटी का ओनली फोर्टी परसेंट यूज़ करते हैं। अगर हम इंसान की बात करें, ह्यूमन नॉर्मली जो ह्यूमन्स होते हैं, तो हमारी कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर हम बात करें तो हम कोशिश ही नहीं करते। आप देखिए, जीओए का एग्ज़ाम आपने अगर एक बार दिया है आप फेल हो चुके, दो बार दिया है फेल हो चुके हो, आपने हिम्मत नहीं हारनी है, कोशिश करते रहिए जब तक एग्ज़ाम क्रैक नहीं होगा। एग्ज़ाम होना ही होना है, हंड्रेड परसेंट क्रैक, ये तो आप लिख के लीजिए। ठीक है, तो हिम्मत मत हारिए। मैं बार बार यही बात बोलता हूँ कि हिम्मत मत हारो, लगे रहो, एग्ज़ाम ज़रूर क्रैक होगा। ठीक है, लेकिन उसके लिए कोशिश करनी पड़ेगी। अब कुछ बच्चे थे जिन्होंने टाइपिंग पहली बार प्रैक्टिस करी थी, ठीक है, पहली बार प्रैक्टिस करी और उन्होंने एक या दो मंथ में वो टाइपिंग क्लियर करके ले गए। स्टार्टिंग में उनको ऐसा लग रहा था कि टाइपिंग हमारे बस की बात नहीं है, हमने एग्जाम तो क्रैक कर लिया लेकिन टाइपिंग जो है हमारे बस की बात नहीं है। लेकिन उन्होंने प्रैक्टिस करी और वहाँ पे जो है वो एग्ज़ाम को क्रैक करके ले गए टाइपिंग। तो देखो, अगर वो टाइपिंग देने जाते ही नहीं मान लो, तो उनका टाइप टाइपिंग का एग्ज़ाम कैसे क्रैक होता। तो उन्होंने कोशिश करी, ठीक है, अपने पे विश्वास रखा, कोशिश करी, गए और टाइपिंग क्लियर करी और जो है आज वो सिलेक्शन लेने की कगार पे है। ठीक है, तो आपने भी कोशिश करते रहना है, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ठीक है, चलिए इसी मोटिवेशन के साथ पहला क्वेश्चन है। मेरा आंसर देने से पहले अपने खुद का आंसर लगाना है, आपने वीडियो को पॉज कर सकते हैं अगर वीडियो फास्ट लगता है आपको। ठीक है, तो how many different types of alignments are used in M S Word. तो एम एस वर्ड के अंदर अलाइनमेंट के बारे में पूछा जा रहा है कि कितनी अलाइनमेंट्स होती हैं। तो हमें पता है कितनी अलाइनमेंट्स होती हैं, चार प्रकार की अलाइनमेंट्स होती हैं। कौन कौन सी? Left alignment, right alignment, centre alignment and justify. ठीक है, तो चार प्रकार की हमारी अलाइनमेंट होती है एम एस वर्ड के अंदर। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो है Portion of a document in which you set certain page formatting option. तो पेज फॉर्मेटिंग ऑप्शन जो रहता है किसी एक पोर्शन ऑफ डॉक्यूमेंट में, उसे क्या बोलते हैं हम? सेक्शन बोलते हैं, ठीक है, उसको सेक्शन में डिवाइड करना बोलते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। तो एम एस वर्ड के जो है, अ, यहाँ पे दोनों क्वेश्चन थे, ये एम एस वर्ड से भी क्वेश्चन पूछे आते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका M S Word. Number of bits in A B C D I C code में जो है आपका कंप्यूटिंग के अंदर कितने बिट का होता है, A B C D I C code जो है ये काफ़ी बार पूछा जाता है, ठीक है। तो ये एट बिट्स का होता है। कितने बिट्स का होता है? एट बिट्स का होता है। आप बताएँगे एस्काई कोड कितने बिट्स का होता है, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर लिखिएगा। Number system having the sixteen base, तो देखो सिंपल क्वेश्चन मैं आपको पूछ रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपको बेसिक नहीं आएगा, बेसिक ही आएगा, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ। नाइन थ्री नाइन में कुछ बच्चों ने मुझे बोला कि सर आप जो है यहाँ पे फंडामेंटल्स कवर करवा रहे हैं, ज़्यादा फोकस फंडामेंटल पर दे रहे हैं। नाइन थ्री नाइन का पेपर उठा के देख लो, एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस क्वेश्चन तो आपको फंडामेंटल ही पूछे थे, तो वही वो वहाँ पे आंसर नहीं दे पाए हड़बड़ाहट में, क्योंकि समय कम था और क्वेश्चन इंक्रीज कर दिए गए थे। हालाँकि जिस बच्चे को वो पेपर आता था उन्होंने आसानी से उसको कर लिया था अटेम्प्ट, ठीक है। तो ओवर कॉन्फिडेंट मत होइए, प्रैक्टिस करते रहिए क्वेश्चंस को, राइट। तो नंबर ऑफ, अ, नंबर सिस्टम की अगर हम बात करें जिसका बेस सोलह होता है, हमें पता क्या हेक्साडेसिमल होता है। अगर मान लो यहाँ पे सोलह नहीं होता, आठ होता तो क्या है, वो ऑक्टल होता है, ठीक है। अगर दस होता तो वो क्या है, वो डेसिमल है, ठीक है। अगर दो बेस है तो मान लो वो क्या है, बाइनरी नंबर सिस्टम, ठीक है। तो बेसिक सी चीज़ें हैं जो कि आपको पाँच, देखो आपका आंसर जो है ना, ज़्यादा से ज़्यादा आप बीस सेकंड में उस आंसर को दे दीजिए, ठीक है। जो भी ये बेसिक क्वेश्चन रहते हैं बीस सेकंड के अंदर आपको आंसर पता चल जाना चाहिए। Shortcut key to open a new workbook. अब वर्कबुक किसको बोलते हैं? आपके जो एक्सेल की होती है, ठीक है, एक्सेल की विंडो, उसको वर्कबुक बोलते हैं। वर्कबुक के अंदर डिफरेंट डिफरेंट वर्कशीट्स होती हैं। तो वर्कबुक ओपन करने के लिए आप किसको इस्तेमाल करेंगे? कंट्रोल प्लस एन को इस्तेमाल करेंगे। Option number B is the right answer, ठीक है। User can use dash command to search for and correct words in the document. देखो आपके डॉक्यूमेंट की बात हो रही है या फिर हम बोलें कि एम एस वर्ड की बात हो रही है, वहाँ पे आपका एक डॉक्यूमेंट है, उसमें आपने कुछ वर्ड को गलत लिख दिया है। अब उस वर्ड की जगह आपने करेक्ट करके उसको लिखना है, तो कैसे करोगे? आप find and replace dialog box में जाएँगे, ठीक है, find and replace dialog box में जाएँगे, उसमें फाइंड वाली जगह पे वो जो है आपने सर्च मारना है जिसको आपने चेंज करना है, तो वो उस ज-, अ, कर्सर जो है वहाँ पे चला जाएगा, और रिप्लेस की जगह वो वर्ड लिखना है जो जिससे आप उसको रिप्लेस करना चाहते हो, तो एंटर दबाएँगे तो वो रिप्लेस हो जाएगा वर्ड वहाँ पे, ठीक है। Option number B is the right answer. आपने मुझे कमेंट बॉक्स में क्या बताना है इसका शॉर्टकट की, ये पूछा जाता है एग्जाम में। शॉर्टकट की क्या होता है find and replace dialog box का।
Which one of the following technology is used in compact disc? CD के अंदर कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है? कॉम्पैक्ट डिस्क की बात हो रही है। तो कॉम्पैक्ट डिस्क सीडी में जो आपका यूज़ होता है वो क्या होता है? लेज़र यूज़ होती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर मान लो आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि हार्ड डिस्क में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, तो हार्ड डिस्क में जो आपकी टेक्नोलॉजी यूज़ होती है वो होती है शिंगल्ड मैग्नेटिक रिकॉर्डिंग। क्या होती है? Shingled magnetic, shingled magnetic recording, ठीक है, एस एम आर टेक्नोलॉजी इसको बोलते हैं। तो ये याद रखना है आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। डब्ल्यू पी रोम मालूम होगा इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, बच्चों को मालूम रहता है, लेकिन वहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है किसमें, इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकली में। तो इलेक्ट्रॉनिकली कभी भी नहीं होता, इलेक्ट्रिकली होता है। Electrically erasable programmable read only memory. Answer आता है, लेकिन फिर भी वहाँ पे कंफ्यूज होंगे कि इलेक्ट्रॉनिक होगा या इलेक्ट्रिकली होगा। तो इलेक्ट्रॉनिक कुछ भी, इलेक्ट्रॉनिकली कुछ भी चीज़ नहीं होती, इलेक्ट्रिकली होती है, बिजली इलेक्ट्रिकली, ठीक है। तो ये याद रखना है इलेक्ट्रिकली, फिर आप आंसर वहाँ पे गलत नहीं करके आएंगे। Which one of the following is not a antivirus, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा एंटीवायरस नहीं है। तो मैक, मैकफी और कैस्परस्काई ये तो काफ़ी यूज होते हैं आम कमर्शियल मार्केट में। पांडा भी एक आपका एंटीवायरस है, लेकिन निम्डा नाम का कोई भी एंटीवायरस नहीं होता। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक है। तो आपको कंफ्यूजन होगा निम्डा और पांडा में, लेकिन पांडा भी एक एंटीवायरस है, तो हमारा सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। यूपीएस का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है, ठीक है। यूपीएस का फुल फॉर्म सिंपल है, अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई होता है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। लेकिन देखिए कंफ्यूजन हो जाता है, कई लोग यूनिवर्सल पावर सप्लाई करके आ जाते हैं, तो ध्यान से आंसर देना है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए और ऑप्शन जब भी आप आंसर देंगे ना, चाहे वो इजी क्वेश्चन है, चारों ऑप्शन पढ़िए पहले, चार ऑप्शन पढ़ेंगे उसको वन बाय वन जो है तब जाके आंसर देना है। मान लो आपको क्वेश्चन में जो है दो गलत लगते हैं, दो सही लगते हैं, तो एलिमिनेशन मेथड वहाँ पे अप्लाई करके जो है आपने आंसर देना होता है, ठीक है। तो आंसर देने की भी एक कला रहती है जो कि आपको फॉलो करनी होती है। The shortcut key to align right the selected text, ठीक है। तो शॉर्टकट की पूछ रहा है, अगर आपने एक पर्टिकुलर सिलेक्टेड किया हुआ टेक्स्ट को राइट साइड अलाइन करना है अपने डॉक्यूमेंट में, राइट साइड अलाइन मतलब ये आपका लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है, इस साइड को अलाइन करना है तो कंट्रोल प्लस आर का यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे? कंट्रोल आर का। लेफ्ट अलाइन करना है तो कंट्रोल एल दबाएंगे, राइट अलाइन कंट्रोल आर से, जस्टिफाई करना है तो कंट्रोल जे। जस्टिफाई क्या होता है दोस्तों, इसमें क्या रहेगा कि जो लेफ्ट साइड से जो ये आपका मार्जिन रहेगा ना कंटेंट का, ये भी बराबर रहेगा और यहाँ से भी बराबर रहेगा, दोनों साइड जो है आप जो कंटेंट लिखेंगे इस तरह से बराबर आएगा, ठीक है। तो कंट्रोल जे जस्टिफाई के लिए। कंट्रोल यू किसके लिए होता है, अंडरलाइन करने के लिए होता है, ठीक है, अंडरलाइन करने। आगे बढ़ते हैं हम। In which generation of computers the networking like LAN and MAN started. तो लोकल एरिया नेटवर्क और मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क जो है यहाँ पे कौन सी जनरेशन में स्टार्ट हुए थे? इसका आंसर अगर आपको आता है तो आप जो है अच्छी तैयारी है आप लोगों की, आप सही डायरेक्शन में बिल्कुल चल रहे हैं। तो ये फोर्थ जनरेशन में यूज हुए थे दोस्तों। Option number C is the right answer, ठीक है, फोर्थ जनरेशन। अच्छा, शॉर्टकट की पूछ रहा है कि वर्कबुक को क्लोज करना है। हमने पीछे बात की थी कि ओपन कैसे करना है। ओपन तो सिंपली आपको कंट्रोल एन से चल जाएगा, लेकिन क्लोज करना है तो उसके लिए कौन सा जो है शॉर्टकट की होता है, तो उसके लिए होता है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, ठीक है। क्या होता है, कंट्रोल के साथ डब्ल्यू दबाएंगे तब आपकी वर्कबुक पूरी की पूरी, जिसमें जितनी भी शीटें होंगी उसके अंदर, ठीक है, मान लो कितनी भी शीटें हैं तो वो सारी बंद हो जाएंगी, पूरी विंडो ही बंद हो जाएगी आपकी। Option number A is the right answer. High speed internet, ethernet जो होता है वो किस पे काम करता है? हाई स्पीड इंटरनेट भी हो चाहे या फिर ईथरनेट, वो ऑप्टिकल फाइबर पे काम करता है। आज के समय में जो आप देखेंगे, अब पहले आपके घरों में जो है ब्रॉडबैंड लगता था, ठीक है, जो कि टेलीफोन लाइन के थ्रू जो है हमें कनेक्शन मिलता था। आज के समय में ऑप्टिकल फाइबर आ चुकी हैं, ठीक है, फाइबर टू होम जिसे आप बोलते हो, तो ऑप्टिकल फाइबर से नेटवर्क की स्पीड जो है काफ़ी इंक्रीज हो चुकी है आने वाले समय में, ठीक है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। चलेंगे आगे, चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, SATA port is used in. तो साटा जो है, एक होता है साटा, ठीक है, और एक होता है पाटा। साटा और पाटा क्या है, ये जो है सीरियल, ये साटा क्या है, सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी, ठीक है, serial sorry advance technology attachment, ठीक है, सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट इसको बोलते हैं। और ये पाटा क्या होती है, ये पैरेलल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट। अब ये दोनों का इस्तेमाल क्या है, इसका इस्तेमाल हम जो है, जो आपकी हार्ड ड्राइव्स रहती हैं या फिर ऑप्टिकल ड्राइव्स रहती हैं, ठीक है, उसमें उसको लगाने में जो है इनका जो है इंपॉर्टेंस रहती है, ठीक है। सो साटा पोर्ट जो है हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, मदरबोर्ड में यूज़ करते हैं, साटा या फिर पाटा। देखो पाटा पहले यूज़ होती थी, आज के समय में जो है हम किसको यूज़ करते हैं, साटा पोर्ट को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पे आंसर डी सही आंसर हो जाएगा। आगे चलेंगे हम, which file format can not be added to a Word document. Word के डॉक्यूमेंट में कौन सा फाइल फॉर्मेट आप नहीं ऐड कर सकते, तो P N G, J P G, GIF जो है इमेजेस के फाइल फॉर्मेट हैं, लेकिन ये वाला फाइल फॉर्मेट आप वहाँ पे इंक्लूड नहीं कर सकते वर्ड डॉक्यूमेंट के अंदर। सी इसका सही आंसर हो जाएगा।
Shortcut key to make the selected text. देखो किसी भी टेक्स्ट को इटैलिक बनाना है तब आप उसके लिए शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे। सिंपल सी बात है, कंट्रोल आई का, ठीक है। कंट्रोल आई से जो है किसी भी टेक्स्ट को आप इटैलिक कर सकते हैं। बोल्ड करना है तो कंट्रोल प्लस बी दबाएंगे, बोल्ड हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। Default name of first sheet in any computer Excel workbook. देखो एक वर्कबुक के अंदर जब आप कोई वर्क डिफ़ॉल्ट वर्कबुक खोलते हो तो उस पर पहली जो शीट होती है उसका नाम क्या होता है? वन होता है, शीट वन होता है, या शीट वन ऐसे लिखा होता है, या फर्स्ट शीट, तो शीट वन करके होता है। कैसे? शीट वन ऐसे। और एक और शीट अगर आपने खोल दी तो उसका क्या नाम हो जाएगा? शीट टू। तीसरी खोल दी तो वो शीट थ्री, इस तरह से, राइट। तो ये जो है हमारा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा। आगे चलेंगे। Which one of the following folder is an intermediate storage for deleted files. सभी को इसका आंसर मालूम होगा। जब भी हम, अ, फाइल्स को डिलीट करते हैं अपने कंप्यूटर में तो वो एज ए इंटरमीडिएट स्टोरेज के रूप में कहाँ पे स्टोर हो जाता है? रिसाइकल बिन के अंदर। अगर हम नॉर्मली डिलीट की को प्रेस करेंगे, अगर हम शिफ्ट के साथ डिलीट को प्रेस करें तो वो परमानेंटली डिलीट हो जाता है, ये भी आप लोगों को मालूम ही होगा। अगर आपने रिसाइकल बिन में नहीं भेजना है अपना फाइल, डायरेक्टली अपने कंप्यूटर से उसको उड़ा देना है, तब शिफ्ट प्लस डिलीट की का इस्तेमाल करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि Cambria, Verdana and Times New Roman जो है ये किसके प्रकार हैं? तो ये हमारे फॉन्ट के स्टाइल होते हैं। वर्ड में जाएंगे तो वहाँ पे आप देखेंगे वर्ड स्टाइल, फॉन्ट स्टाइल के अंदर तो आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो है यहाँ पे स्टाइल देखने को मिलेंगे। अगर ये आप दो नहीं भी पता है तो टाइम्स न्यू रोमन तो एक काफ़ी जो है डिफ़ॉल्ट पहले यूज़ होता था। आज के समय में जो डिफ़ॉल्ट यूज़ होता है वो कैलिबरी यूज़ होता है वर्ड के अंदर, राइट। सो बी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे चलेंगे। एन टी एफ एस जो है एक फाइल सिस्टम होता है हमारे कंप्यूटर के अंदर, उसका फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो ये क्या होता है? New technology file system. Option C इसका सही आंसर होगा, न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम। आगे चलेंगे। Which one of the following commands allow to show the content of a disk widely on a screen. ऐसी कमांड जो कि एक फाइल का कंटेंट जो है स्क्रीन पे पूरा वाइडली दिखाएगा। अब ये डोस वाले जो सिस्टम है, ठीक है, जहाँ पे टेक्स्ट ही लिखे जाते हैं, उसमें जो है ये यूज़ होगा command D I R slash W, ठीक है। तो option C is the right answer, D I R slash W. Copy cone command जो होती है उसमें कोन का मतलब क्या होता है, को, कोन का मतलब पूछ रहा है एग्जामिनर कि क्या होता है। तो कॉपी कॉन कमांड पहले देख लेते हैं क्या होती है। देखो जब भी आपने फाइल क्रिएट करनी होती है डोस के अंदर तब आप कॉपी कॉन इस्तेमाल करते हैं। तो किस लिए यूज़ होती है? To create a new file.
तो ये कॉपी कौन हो गया। अब कॉपी तो ठीक है, लेकिन कौन का क्या मतलब है? कंसोल। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा console. Next is which one of the following bars appear at the bottom of the computer desktop. तो इनमें से कौन सा बार जो है, जो कंप्यूटर का जो आपका डेस्कटॉप है उसके जो ठीक नीचे यहाँ पे होता है। तो मैंने हिंट आपको दे दिया, सभी को मालूम ही होगा इसका आंसर टास्क बार होता है। ठीक है, टास्क बार होता है जहाँ पे आपकी सारी क्लॉक का टाइमिंग, सिस्टम टाइमिंग वगैरह जो है यहाँ पे दिया गया होता है। An action that uses software to restart a computer without removing the computer's power. अब मैक्सिमम लोग जो है इसका आंसर गलत देंगे। हम अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर रहे हैं विदाउट रिमूविंग द पावर, कि वो ऑलरेडी चल रहा था, पावर ऑन है, लेकिन उसको हम रीस्टार्ट करेंगे। लेकिन यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है, एक सॉफ्टवेयर यूज़ हो रहा है इस काम को करने के लिए, तो इसको सॉफ्ट बूटिंग बोलते हैं। आपने आंसर कोल्ड बूटिंग दे देना था, लेकिन कोल्ड बूटिंग नहीं आंसर होगा, या फिर वार्म बूटिंग नहीं होगा, इसको सॉफ्ट बूटिंग बोलते हैं जब सॉफ्टवेयर का यूज़ किया जा रहा है। ठीक है, तो नॉर्मली बूटिंग तो पहले अगर हम बात करें तो कोल्ड कोल्ड बूटिंग होती है, एक होती है आपकी वार्म बूटिंग। तो वार्म बूटिंग क्या होती है, जब कंप्यूटर जैसे इस केस में हुआ कि कंप्यूटर ऑलरेडी चल रहा था, उसको रिस्टार्ट किया रिस्टार्ट किया गया, कोई भी कारण हो सकता है उसका, वो फ्रीज हो गया था, हैंग हो गया था, तो हमने रीस्टार्ट कर दिया, तो वार्म बूटिंग होती है। कोल्ड बूटिंग होती है जब ऑलरेडी कंप्यूटर बंद है और उसको हमने स्टार्ट किया है, तो उसको कोल्ड बूटिंग बोल देते हैं। लेकिन सॉफ्ट बूटिंग क्या है, जब हम सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं टू रीस्टार्ट द कंप्यूटर, तो हमारी सॉफ्ट बूटिंग कहलाती है। तो ये थे guys twenty five question. I hope आपने इस सारे uh, जो है क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया है। आपका क्या स्कोर रहा है वो आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना है। ईमानदारी से आंसर देंगे, ठीक है, यहाँ पे ईमानदारी दिखाएंगे तो ऑब्वियसली पेपर में भी दिखाएंगे, ठीक है। सो इसका जो है आपने रिजल्ट जो आपका क्या आया वो आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना है। बाकी इसी तरह से डेली बेसिस पे आपके वीडियोस जो है कंप्यूटर पे और जनरल साइंस पे और बाकी टॉपिक्स पे भी जल्दी वीडियो आएंगे। And very soon we are starting classes for patwari, नायब पटवारी एंड पंचायत सेक्रेटरी, प्लस आपका जो सब इंस्पेक्टर का होता है उसके लिए भी जो है आपका स्पेशली जो आपके मैथ्स रहता है पटवारी के लिए, प्लस और रीजनिंग रहता है इन एग्ज़ाम के लिए, वो जो है क्लासेस भी स्टार्ट होने वाली हैं। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, विद फ्री क्लासेस रहेंगी आपकी, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। वीडियो अच्छा लगता है तो काइंडली लाइक ज़रूर करें, अपने जो स्कोर है वो काइंडली नीचे ज़रूर लिख देना, ठीक है। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।